देश्वर दुनिया की एक्स्क्लूजिव खबरों के लिए सब्स्क्राइब करें माय चिकेशनल वीडियो और उसके बाद बेल आइकॉन को उस्प्रेज करेंगे ताकि आपको सबसे पहले मिले देश्वर दुनिया की एक्स्क्लूजिव खबरें नवश्कार मेरे पहरे देश्वास्यों पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा आमतोर पर कभी जब कोई प्राकृतिक संकट आता है तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से हैं पिछले दो महने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भर्त्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकट से बचे हुए है ऐसा लगता है सब ठीक है वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रतेग भरतवासी का सजग रहना सतक रहना बहुत आवश्यक है साथियों आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश्वास्यों ने निराश नहीं किया है यह आपके आशिरवात की ताकत है कि हम सम्मिल करके अपने नरधारित लक्षों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश्वास्यों से एक सो तीस करोड देश्वास्यों से आप सबसे कुछ मांगने आया हूँ मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे पैरे देश्वास्यों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाएं नहीं सुझा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिन्ता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज़्यादा देखा जा रहा है वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है इन देशों में सुरुवाती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनों ने आवशक निर्णे भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनशिल देश है और हम जैसे देश पर करोणा का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैस्ट्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह मानना गलत है और इसलिए इस वैस्ट्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवशक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोर देश वासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैस्ट्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने कर्तव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार राज्य सरकारों के दिशान निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संक्रमित होने से बचाएंगे साथियों इस तरह की वैस्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है संयम और सहियम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशियल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोशियल डिस्टंसिंग ये बहुती जादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और सहियम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे इसरकों पर जाते रहेंगे और कॉरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूँ यह सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से यह आगरह है कि आने वाले कुछ सब्ताह तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकलें जीतना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें जो सरकारी सेवाओं में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी हैं इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़वार से बाकी समारों से आईसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सीनियर सिटिजन्स हो 60-65 वर्ष की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक गर से बाहर न निकले मैं फिर से आग्रह करता हूँ 60-65 से उपर के आयू वाले हमारे सभी परिवार के जन गर से बाहर न निकले है कि हो सकता है कि वर्तमान पीडिक पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद लाइट बं रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध न न हो तो भी साल में एक दो भार तो भाहां के जो नगरपाली काई होती थी वो जागुरू को करके ये ब्लेक आउट का डिल भी करवाती थी लोगों का आदत बनी रहे इसके इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन मांग रहा हूँ यह है जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रभिवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रभिवार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवास्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हां जो आवशक से वहों से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाएं और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित्मे करतेवे पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीख होगा 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूंगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई उवा संगठन है Civil Society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूंगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जमता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुँचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समन में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश्वासियों ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार से हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा ये कॉरोना जैसी वैश्विक महामारी के ख़़ाब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है ये देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूँ साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में शहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं चाहे डॉक्टर हो नर्सीज हो फस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एर्लाइन के कर्मचारी हो सरकारी कर्मचारी हो पुलिस करमी हो मीडिया करमी हो रेलिवे बस ऑटो रिक्षा की सुभिधा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्यन नहीं कही जा सकते आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राश्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ति बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूं कि 22 मार्च रभिवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड सकता है रभिवार को यहने जन्ता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रभिवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसाशन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को पांच बजे साहरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुँचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देशवास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे हॉस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी हॉस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस महामारी के लिए प्रात्विक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है कि रूटिंग चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिल कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक नहों ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्त मत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में इसके गठन का फैसला लिया है ये टास्पोर्स सारे स्टेक होलर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्तिती का आकलन करते हुए निकट भविश में फैसले लेगी है ये टास्पोर्स ये भी सुनिश्चित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाए जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्ख निम्नमध्यमवर्ख और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षति पहुँचाय दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आएवर्ख से भी आगर हैं कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता हैं आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दपतर ना आपाएं आपके घर ना आपाएं ऐसे में उनका वेतन न काटें पूरी मानवियता के साथ संवेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखिएगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्चक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं कि यह सप्लाए कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान कि संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग यह कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महिनों में 130 करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने यह जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासियों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अप्फाओं का वातावरन भी प्यादा होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देशवास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियों हमें अभी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्रात्विक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाए हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है ये आवश्विक है कि वैश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का पर्वा आ रहा है ये शक्ति उपासना का पर्वा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्वक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूंगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आग्रह करूंगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए